हेलो फ्रेंड्स आज मैं लेकर आए हूँ आपके लिए कोलापुरी मिसल पाव की रेसिपी वैसे तो हर जगा पे मिसल अलग-अलग तरिके से बनाय जाती है लेकिन कोलापुर की मिसल का जवाब ही नहीं ये मिसल बहुती बढ़िया बनती है और बहुती टेस्टी होती है इसके पहले भी हमने मिसल पाउ की बहुत सारे रेसिपीज देखी है लेकिन आज की ये रेसिपी बहुती हटके है और आज हमने इसे बहुती इजी वे में बनाया है एक बार सुबे में एक प्लेट मिसल पाउ खाली तो आपको दिन बर भुक नहीं लगने वाली इसे खाते ही मुँ में टेस्ट का धमाका हो जाता है अगर कोई छोटी मुटी पार्टी हो घर में या आने वाले हो कोई महमान तो आप इस रेसिपी को बना कर उन्हें खिला सकते हैं और पा सकते हैं धेरो तारीफ बहुती बहुती ईजी और टेंटिंग रेसिपी को एंड तक जरूर देखें और अभी तक मेरे चानल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर बढाएं अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेट जरू क करें तो चले शूर करते है अज की रेसिपी और कोला पुरी स्टाइल मिसल पाव बनाने के लिए सबसे पहले तो हमने कडाई को गरम करने रख दिया है और उसमें मैंने डाल दिया है दो टेबल स्पून आइल अब मैं डाल रही हूं टर्मरी पाउडर बन फोर टीस्पून और एक टीस्पून मैं डाल रही हूं कोरियंडर पाउडर अब मैंने डाल दिया है टेस्ट के अकोर्डिंग नमक अब सभी सामगरिकों मैं अच्छे से भुन लूंगी क्योंकि इसमें हम पकाने वाले है मोट यानि कि यहां पे स्प्राउटेड मठकी मैंने डाल दी है एक अब मठकी डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूंगी क्योंकि मठकी को हमें पकाना है थोड़ी देर आयल में नमक के साथ इसे मैं ढखकर रखने वाली हूं जब तक इसमें एक भाप आ जाती है तब तक हम बनाएंगे मसाला मसाले के लिए यहां पे मैं ले रह जिनमन स्टीक, मेस और स्टार अनिस मठकी की कॉंटी के अकॉरडिंग आप यह मसाले ले सकते हैं थोड़ी थोड़ी अब मैं इसमें डाल दिया है एक छोटा प्याज एक इंश अध्रक और मैं डाल रही हूं अब इसमें लहसुन की कलिया 20 से 22 लहसुन की कलिया मैं डाल दी अब मैं इसमें डाल रही हूँ handful coriander leaves अब सभी को मैं अच्छे से पिसने वाली हूँ थोड़ा सा पानी डाल कर मैंने इसका fine paste बना लिया है यहाँ पे मैं आपको दिखा दिती हूँ मैंने किस तरके से paste बनाया है चलिए पेश्ट बनकर ready हो चुका है अब हम मठकी को एक बार चेक कर लेते हैं और अब इसमें एक बढ़िया सी भाप आज चुकी है और यह आधी पक चुकी है लेकिन इसे हमें पूरा पकाना होगा तो इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ गरम पानी लगवग एक गलास गरम पानी डाल के मैं इसको फिर से पकाने वाली हूँ दस से पंदरा मिनिट के लिए तो इसे क्या करेंगे हम दूसरे बर्नर पे रख देंगे जब तक यह पकती रहती है तब तक हम बनाएंगे तर्री लेकिन इसे ढब कर पकाऊंगी चलिए तर्री बनाने के लिए हमने कड़ाई को फिर सी मेडियम फ्लेम पे गरम करने रख दिया है अब मैं इसमें डाल रही हूँ 50 ml ओई ओईल इस रेसिपी के लिए ज़्यादा लगता है क्योंकि यह तर्री वाली होती है तो ओईल तो ज़्यादा चाहिए अब मैं इसमें दो बेलीव डाले है थोड़े से तोड़कर अब मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड सीर्स आधा छोटी चम्मच अब मैं डाल दूँगी जीरा आधी छोटी चम्मच अब मैं इसमें डाल रही हूँ ऐसे फोईटीडा दो पींच अब सभी को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और जीरा और मस्टर सीर्स को क्रैकल होने दूँगी जब ये क्रैकल हो जाते हैं तब इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा सा ओनियन बारिक कटा हुआ और थोरे से करी लिउज करी लिउज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं दोनों को अच्छे से फ्राय कर लूँगी ऑईल के साथ जब तक कि ये प्याज हलके भूरे ना हो जाए या फिर ट्रांसलूसन ना हो जाए लगबक चार से पांच मिनिट में प्याज बढ़िया से ट्रांसलू ट्रांसली बढ़िया है इसके पांच मिनिट में तमाटर हमारे गल जाते हैं तो कॉर तेस में टाल देंगे पिसा हुआ मसारा यह मसाला हमने हूने पूरी तरह से कच्चा पिसा है इस्में हमने को चंट ही कच्छी ही डाला है लेकिन ड्राय कोकोनट का यूज किया है आप साबू ड्राय कोकोनट का भी यूज कर सकते हैं इसमें मैंने डेसिकेटर कोकोनट यूज किया है तो आपके पास जो कोकोनट आइवलेबल हो उसे आप इस मसाले में यूज कर सकते हैं और अब हम ये मसाला तब तक भुनेंगे जब तक कि इसका कच्छापन नहीं निकल जाता क्योंकि इसमें अद्रक, लहसून, कोकोनट और प्याज हमने कच्छी यूज की हैं तो इसलिए हमने इसका कच्छापन पूरी तरह के से निकालना होगा हमने तब तक मसाले को फ्राय किया है जब तक कि इसका ऑईल सेपरेट नहीं हुआ है अब हम इसमें डाल देंगे ड्राइ गरम मसाले आधी छुटी चमच डाल दिया है टर्मरी पाउडर अब मैं डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर एक चमच मैने दो बार डाला है आधा को हम फिर से तीन से चार मिनिट के लिए फ्राय कर लेंगे जब तक कि इसका कचपन नहीं निकल जाता और इसमें बढ़िया से कलर नहीं आ जाता तो आप यहां पे देख सकते हैं कि कितना बढ़िया कलर आ चुका है मसाले में अब इस मसाले को हम पहले पकाएंगे अब हम इ में सिर्फ मसाले को पकाना होगा तो पानी डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी और इसे पास से दस मिनिट के लिए पकाऊंगी या फिर तब तक पकाना होगा जब तक इसमें से पानी रिडूस नहीं हो जाता तो इससे क्या होगा जो यह मसाला है यह फू तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मसाला हमारा रेडि हो चुका है और पानी, जो हमने डाला है वो भी रीडिस हो चुका है तो अब हम इसमें मिलाएंगे मटकी का पानी, जो हमने पानी डालके इंवोट को पकाया था उसका सिर्फ हम पानी डाल देंगे, क्योंकि इस प करने के लिए हम यहां पे सिर्फ तर्वी बना रहे हैं तो हमने सिर्फ उसका स्टॉकी डाला है अब मैं इसमें डाल दूंगी पानी यहां पे पानी जो मैंने डाल दिया है वो लुक वार्म वाटर डाला है अब यहां पे आप पानी आपको जितना पतला तर्वी चाहिए उस ह साफ से डाल सकते हैं मुझे ये अभी फी गाड़ी लग रही है तो मैं इसमें और थोड़ा पानी डालने वाली हूँ लगबग यहां पर मैंने एक बाउल पहले डाल दिया है अभी मैंने आधा बाउल पानी डाल दिया है तो जिस इस consistency की मैंने तर्री बनाए है बस उसी consistency की तर्री हमें इसमें बनानी होगी अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसे बॉयल आने देंगे एक बॉयल आने के बाद फिर हम इसमें डाल देंगे हरी धनिया बारी कटी हुई हरी धनिया लास्ट में डालना है तभी इसका फ्लेवर बहुत बढ़ी आता है अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी और इस तर्री को पकाऊंगी 10 से 15 मिनिट के लिए अईसी बॉयल होने देंगे इसको तभी बहुत बढ़ी आप फ्लेवर इसमें उतर जाएंगे मसालों के अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी तर्री बहुत बढ़ी हा बॉयल हो रही है और इसका मतलब यह तर्री बहुत अच्छे से पक चुकी है इसके मसाले भी पक चुके हैं तो यहाँ पे तर्री हमारी रेडी हो चुकी है अब हम ग्यास को बंद कर देंगे और इसे गर्मा गरम सर्व करेंगे तो इसे सर्व करने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूं सर्व तो हमने सारी चीजी प्लेट में पहले से ही कर दी है आप हम सबसे पहले तो एक छोटी प्लेट में डाल देंगे फरसानियाने की नमकिन उसके उपर ड्राइ मोट जो हमने पका के रखी थी कड़ाई में उसको आप अपनी मर्जी के हिसाब से जितना खाना उस हिसाब से डाल सकते हैं और सबसे लास्ट में हम उसके उपर सर्व करेंगे गर्मा गरम तर्री तो फ्रेंड्स कैसे लगी आपको ये कोला पूरी मिसल पाओ की रेसिपी है ना आसान सी रेसिपी तो लीजिए तयार है हमारी कोला पूरी मिसल पाओ खाने के लिए यह मूँ में टेस्ट का धमाका कर देगी तो आप इस रेसिपी को एक बार तो ज़रू ट्राय करें क्योंकि यह यमी भी है टेस्ट भी है और बनाने में आसान भी है लेकिन जब आप यह प्लेट सर्व करोगे तो साथ में एक बाल्टी भर के मिसल को रखना बिलकुल ना भूल क्योंकि एक बार आप इसे खाना शुरू कर दोगे तो आप अपने आपको रोक नहीं पाओगी इतनी बढ़िया बनती है तो इस रेसिपी को ज़रू ट्राय करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरे चैन ना भूले अगली बार फिरसी मिलूंगे एकने रेसिपीक साथ टिल देन बाई